हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ अरबी के पत्ते के पकौड़े। आपने इसका रिक्वेस्ट तो बहुत बार बनाया होगा, एक बार मेरे कहने से अरबी के पत्तों का पकौड़ा ज़रूर बनाए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। इसे हर जगह पे अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि यूपी बिहार में इसे रिकोच बोला जाता है और हमारे यहाँ मुंबई में इसे आलू वड़ी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट ज़रूर बताइएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ से मैंने पत्ते पहले से धो करके ले लिया है। अब उसका जो मोटे नसें हम काट करके निकाल देंगे, ये देखिए इस तरह से, ताकि पकौड़े बनाने में कोई दिक्कत ना हो। सारे मोटे नसों को हम काट के ऐसे निकाल देंगे। तो यहाँ मैंने सारे पत्तों को काट लिया है। अब क्या करेंगे हम कि पत्तों को बारीक बारीक चॉप करेंगे। अब जितना बारीक हो सके चॉप कीजिए, ताकि हम जब पकौड़े बनाएं तो आसानी से बन जाए, कोई दिक्कत ना आए। इस तरह से ये देखिए सारे पत्तों को ऐसे ही हम काट लेंगे और बाउल में उठा लेंगे। इस तरह से ये देखिए, तो यहाँ मैंने सारे पत्तों को काट लिया है। अब साइड में रखेंगे। और यहाँ मैंने लिया है तीन मीडियम साइज आलू, जिसे मैंने छिलके उतार दिया और धो लिया है। अब आलू को हम क्या करेंगे, कद्दूकस करेंगे इस तरह से। पकौड़े में डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों, डाल के देखिएगा। आपके ऊपर है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है। अब इसे अच्छे से हम दो तीन पानी से धो लेंगे। धोने के बाद अच्छे से इसमें का जो पानी है हम निचोड़ लेंगे, ताकि हमारा जो पकौड़े का जो बैटर बने ज़्यादा गीला ना हो। ये देखिए मैंने अच्छे से धो करके निकाल लिया है। अब इसका मसाला बनाएंगे। यहाँ पर लिया है जीरा और काली मिर्च एक चम्मच के आसपास है, साबुत धनिया है एक चम्मच। साथ ही में डालेंगे इसमें हम लहसुन की आठ नौ कलियाँ, एक डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्च अपने तीखे अनुसार लीजिए, जितना आपको तीखा पसंद है आपके ऊपर है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से हम दरदरा ग्राइंड करेंगे बिना पानी डाले। इस तरह से ये देखिए मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। अब सारे मसालों को डाल देंगे हम अपने पकौड़े में। एक नींबू का रस, छोटा नींबू का रस है, एक चम्मच अजवाइन डालेंगे क्रश करके, और दो से तीन चम्मच डालेंगे हम चावल का आटा। पकौड़े जो है क्रिस्पी बनेंगे। और यहाँ मैंने लिया है दो छोटा कप बेसन, स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। अब बस हमें कुछ नहीं डालना है और अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिला लेंगे बिना पानी डाले। ध्यान है पानी नहीं डालना है अभी, क्योंकि हमारा जो नमक है पानी छोड़ेगा और आलू भी है साथ में। दो तीन चम्मच हम पानी डालेंगे अपने ज़रूरत के अनुसार। अगर नहीं लगे तो आप मत डालिए। यहाँ मुझे थोड़ा पानी लग, कम लगा तो मैंने डाला। यहाँ पर डो तैयार हो चुका है। अब इसे ढक करके छोड़ेंगे हम पंद्रह मिनट। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है।
और डो तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। और गैस मैंने कढ़ाई रख दिया है, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तेल को मैंने पहले ही रख दिया था गर्म होने के लिए। तो ये देखिए तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है मीडियम फ्लेम पे। अब छोटे छोटे पकौड़े इसमें हम तलेंगे। चम्मच की मदद से या अपने हाथों की मदद से डालिए इसमें। ये देखिए इस तरह से सावधानी से तेल के छींटे हाथ पे आ सकते हैं। तो सावधानी पर रखते हुए आप धीरे धीरे करके पकौड़े कढ़ाई में डालते जाइए। आपको कढ़ाई में जितना स्पेस हो। ये देखिए मैं डाल दिया है। और मीडियम फ्लेम पे इसे हम चलाते हुए फ्राई करेंगे। ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं, वरना क्या होगा कि पकौड़े जो है अंदर से कच्चे रह जाएंगे, ऊपर से जल जाएंगे। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे पकौड़ा का जो कलर है बहुत बढ़िया आ चुका है। यहाँ पर हमारा पकौड़ा जो है तैयार हो चुका है। अब इसे निकाल देंगे हम एक प्लेट में। इसमें का जो एक्स्ट्रा तेल है निचोड़ते हुए, ये देखिए हमारे पकौड़े तैयार हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इस सेम प्रोसेस से अपना हम दूसरा बैच से इसे तैयार करेंगे। आप इसे चटनी या केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं, खाने में बहुत अच्छा लगता है। यहाँ मैं चम्मच की मदद से डाल रही हूँ। ये देखिए छोटे छोटे हम पकौड़े तलेंगे ताकि आसानी से ये अंदर तक पक जाए। तो ये देखिए यहाँ पर अपना जो दूसरा बैच है भी तैयार हो चुका है, इसको भी निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारे अरबी के पत्ते के पकौड़े बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म केचप या चटनी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। आप इसे दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। आप एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। ये देखिए तोड़ के आप यहाँ मैंने केचप के साथ इसे सर्व किया है। मेरे घर में सबको ये केचप के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, तो आपके ऊपर है, आपको जो अच्छा लगे उसके साथ सर्व कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी का बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो है सबसे पहले आपके पास पहुँचे।